हाय क्लास ट्वेल्थ स्टूडेंट, आज हम लोग डिस्कस करेंगे बोर्ड्स के क्वेश्चन जो previous years में पूछे गए हैं, स्टेट बोर्ड में, सीबीएसई बोर्ड में। चैप्टर वन जो हम लोग का चैप्टर वो कंप्लीट हो गया, chapter one finished. Yesterday means before last two days, from last two days I have discussed the numericals related to chapter 1. Today I am going to discuss the some questions and its hint in this lecture. तो आइए देखते हैं, कुछ क्वेश्चंस को हम लोग देख लेते हैं। जैसे यहाँ पे कोई भी आप क्वेश्चन यहाँ देख सकते हो, वन मार्क्स का क्वेश्चन है, एक लाइन में आपको आंसर देना। What is the least possible value of charge, सीधे सीधे लिख दोगे क्या होती है, charge on one electron. Next question है, state Coulomb's law force between charge at the rest, express the same in SI unit, F is equal to Q one Q two upon R square into K, where K is the one upon four pi epsilon naught. आपको सीधे सीधे जो नोट्स बनाए गए हैं, जो आपने वीडियो देखा हुआ, सीधे वीडियो से क्वेश्चंस आप लोग को यहाँ मिल जाने वाले हैं। नेम, कोई रैंडम कोई क्वेश्चन ले लो, name and define the SI unit of charge, charge को डिफाइन कर देना है। इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी, एसआई यूनिट क्या होगा, कूलाम हो जाएगा। In the relation F is equal to what is the value of K in the free space, K की वैल्यू क्या होती है, nine into ten to power nine हो जाएगा। ऐसे ही क्वेश्चंस हमारे आए हुए हैं। यहाँ से कोई क्वेश्चन आप लोग देख सकते हो, रैंडमली कोई क्वेश्चन आप देख सकते हो, दिखाई दे रहा होगा सबको। फिर हम लोग आ रहे हैं, देखिए इतने क्वेश्चंस हैं यहाँ पे, कोई क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, एक सर्किल मैंने किया हुआ देख लेते हैं। Define electric field at a point, किसी पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड बतानी, एक्चुअली इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी पूछ रहा है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी हम लोग क्या होगा डिफाइन कर सकते हैं, किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी कितनी होती है। तो ये इस तरह से तो हमारे क्वेश्चन है कि जो कि बहुत आसान आसान क्वेश्चंस पूछे गए हैं। इस क्वेश्चंस को हम लोग समझते हैं और कुछ क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्व भी करते हैं। एक क्वेश्चन है यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, define the charge density at any point, write its SI unit. Define the charge density, 36, define the charge density at any point, write its SI. Charge density means क्या हो गया, charge per unit length, charge per unit area, charge per unit volume, वो क्या हो जाएगी, चार्ज डेंसिटी हो जाएगी। जब हमारी चार्ज क्या होती है, चार्ज डेंसिटी को आप डिफाइन कर सकते हो कि जब हम लोग की जो चार्ज होती है वो क्या हो जाए, डिस्ट्रीब्यूटेड हो जाए, कॉन्टिन्यूअसली किसी सरफेस पे डिस्ट्रीब्यूटेड होता है, पॉइंट चार्ज न रहे, उस समय हम लोग चार्ज डेंसिटी की बात करते हैं कि अगर ये पूरा पूरा हमारा सरफेस है, यहाँ पे चार्ज क्यू है, टोटल एरिया ए है, तो यहाँ पे क्यू बाई ए क्या हो जाएगी, चार्ज डेंसिटी हो जाएगी, जिसे सिग्मा से डिनोट करेंगे, charge per unit area. Volume के फॉर्म में रहता तो चार्ज पर यूनिट वॉल्यूम। तो आज हम क्वेश्चन आंसर में आपको हिंट देने वाले हैं, सोल्यूशन आप खुद ही कर लोगे, सारे क्वेश्चंस का आपको खुद करना होगा। Define electric field at a point, मतलब आपको क्या बताना है, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी बतानी, किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे आपको क्या बतानी है, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी बतानी, किस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कितनी होगी। ई इक्वल टू क्या होता है, याद आ रहा सबको? E equal to F upon Q naught. क्या बता देंगे? ई की जो वैल्यू होगी वो क्या हो जाएगी? एफ अपान क्यू नॉट हो जाएगी। लिमिट लगा लोगे क्यू टेंड्स टू जीरो। ऐसे ही क्वेश्चन है, कोई क्वेश्चन आप देख लो यहाँ से। Define field intensity, scalar और वेक्टर क्वांटिटी, इंटेंसिटी बता देंगे क्या है vector quantity. Write the dimension formula of electric field, dimension formula class eleventh के अकॉर्डिंग लिख लेंगे। ऐसे ही हमारे बहुत सारे क्वेश्चन हैं। Draw the line of force of the electric dipole. Electric dipole में लाइन ऑफ फोर्स आपको ड्रा करनी होगी। तो अगर मान लो कि हम लोग इलेक्ट्रिक डाइपोल यहाँ देख लें, ये माइनस क्यू, ये प्लस क्यू, तो क्या हो जाएगा? प्लस से माइनस की तरफ हमारी क्या होगी? फील्ड लाइन पास करेंगे। ऐसे इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन हम लोग ड्रा कर लेंगे। ऐसे ही क्वेश्चन है। What is the electric dipole define कर लोगे। Two equal and opposite charges placed at a some distance is called the electric dipole, ऐसे डिफाइन हो जाएगा। An electric dipole is placed, ये क्वेश्चन एक देखते हैं 52। An electric dipole is placed in a uniform electric field, what is the net force acting on zero, acting on it? Zero हो जाएगा, क्योंकि एक फोर्स इधर लग रहा होगा। जब इलेक्ट्रिक फील्ड में कोई डाइपोल रखते हैं, ये मान लो तो एक फोर्स इधर लगेगा, दूसरा फोर्स इधर लगेगा, प्लस क्यू एक माइनस क्यू, तो नेट फोर्स क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। ऐसे ही क्वेश्चन है। फिर आगे आप देखोगे ये सारे क्वेश्चन है, नोट डाउन करके आप स्लो सॉल्व कर सकते हो। What is the nature of symmetry of dipole field, symmetry की नेचर क्या, इक्वल अपोजिट चार्जेस हैं। डज द चार्ज, कोई question random, define the electric flux, define किया हुआ था, ये आप लोग को याद आ रहा होगा। डिफाइन द इलेक्ट्रिक फ्लक्स, यदि लाइव क्लास लिया हुआ था डिफाइन किया था इसमें। Name the principle which mathematical equivalent Coulomb's law of the superposition principle. Superposition principle है क्या होता है? वेक्टर सम होता है कि जो टोटल फोर्स होता है, टोटल इलेक्ट्रिक फील्ड होती है, वेक्टर सम होती है किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे by the all charges. What is the relation between electric intensity and flux? Electric field intensity E equal to, हम लोगों ने क्या पढ़ा है ये है ना, ई इक्वल टू क्या है, delta phi, sorry delta phi equal to क्या है, E into delta X. How is the electric field flux express in the term of surface integral of electric field, कैसे डिफाइन कर दोगे? इसको भी डिफाइन कर सकते हो कि जो फाई होगा वो क्या हो जाता है, integral E into D S हो जाएगा। ऐसे ही हम लोग को डिफाइन करना है। अब जैसे आते हैं हम लोग कुछ टू मार्क्स के क्वेश्चन पे आ जाते हैं। देखिए ये क्वेश्चन पूछा हरियाणा में, देख रहे हैं, what is meant by quantization of electric charge, define किया था पहले वीडियो में आप देख सकते हो। Q equal to N E का formula. State the law of conservation of charges, give two example. Conservation charge can not be created, can not be destroyed, इसके फॉर्म में है। फिर क्वेश्चन एक देख लीजिए, derive the expression for the electric field intensity at the point distance R. क्या होगा, F equal to K into Q upon R square, where K is the nine into ten to power nine R one upon four pi epsilon naught. ऐसे ही क्वेश्चन है, बहुत आसान आसान क्वेश्चन है हमारे। Define the electric field intensity कर लोगे, एसआई यूनिट आप लिख लोगे। फिर देखो write an expression for the force exerted and test charge Q continuous charge distribution से। जब कंटिन्यूअस चार्ज होगा डी क्यू वहां पे ले लेंगे, किसी भी पॉइंट से हम लोग उस फोर्स को निकाल लेंगे, बाद में क्या कर देंगे, इंटीग्रेट कर देंगे, डी क्यू क्या बन जाएगा, क्यू बन जाएगा। Define the term electric dipole moment of a dipole, क्या होगा, P into P equal to two Q L. Electric dipole moment का एक वीडियो है, उसको आप देख लोगे, ध्यान समझ में आ जाएगा। Define electric field intensity and derive an expression for it. Electric field intensity, axial line of dipole, dipole के एक्सियल और इक्वेटोरियल लाइन में हमने डेरिवेशंस कराए हुए हैं, आप उस डेरिवेशन को देख लोगे, वहां से समझ में आ जाएगा। कुछ क्वेश्चन और है हम लोग के, देख लेते हैं। अब यहाँ पे क्वेश्चन दिखाई दे रहा होगा, ये देखो, State the Gauss theorem expressed it mathematically using it derive an expression for the electric field intensity at the point near a thin infinite plane sheet. इसको हमने डेराइव किया हुआ है। गॉस थ्योरम जब आप पढ़ोगे तो वहीं मैंने डेराइव किया हुआ था, sigma upon epsilon naught value आएगी, sigma upon two epsilon naught value आ जाएगी अगर वो नॉन कंडक्टिंग है तो। कंडक्टिंग है तो sigma upon epsilon. Using Gauss law establish the, देखो कितने बार पूछा हुआ है, सीबीएसई से लेकर सभी बोर्ड में पूछा हुआ है। Using Gauss law establish the magnitude of electric field intensity at a point due to an infinite plane sheet with uniform charge density sigma independent of the distance of the field. जब sigma upon epsilon naught two epsilon naught proof कर दोगे तो जो सिग्मा है वो तो चार्ज डेंसिटी है और एप्सिलॉन नॉट कांस्टेंट है, तो ये तो ऐसे ही प्रूफ हो जाएगा कि ये डिस्टेंस पे डिपेंड नहीं कर रहा है। मैंने बताया, वीडियो में बताया, वीडियो सुनोगे अच्छे समझ में आ जाएगा। कोई भी क्वेश्चन आप रैंडम देख सकते हो, define the electric field intensity तुरंत हो जाएगा। कोई क्वेश्चन देख लो, कोई question, define electric field lines, briefly explain how does, कुछ भी आप देखो इधर से कोई क्वेश्चन देखो, सारे क्वेश्चन हो जाएंगे। ये सब मैं क्वेश्चन आपको दिखा रहा हूँ, सारे क्वेश्चन आप कर सकते हो। अब लॉन्ग में भी आ जाओ, कहोगे सर लॉन्ग क्वेश्चन नहीं हो पाएगा, सारे लॉन्ग क्वेश्चन भी हो जाएंगे। ये देखो define the electric field write SI unit, ये क्वेश्चन है, इसको आप सॉल्व करोगे, होमवर्क में दे दे रहा हूँ आपको। क्वेश्चन नंबर 11 नोट डाउन कर लो, वीडियो पॉज करके नोट डाउन कर लो। ये एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, एनसीईआरटी का एक क्वेश्चन है, इसको वीडियो पॉज करके आप नोट डाउन कर लो। ऐसे ही क्वेश्चन है, state the Gauss law electrostatic using this theorem show the mathematically that for any point outside the shell the field due to uniformly charge thin spherical shell is same as the entire charge of the shell. ये मैंने प्रूफ कराया था गॉस लॉ में कि जो सेल होता है, किसी भी जो आउटर सेल होता है वहां पे आर डिस्टेंस पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा सेम फार्मूला आएगा जो हमारा किसका आता है, electric field due to point charge आता है। ऐसे ही define the electric field dipole moment, question number 5 आप देख सकते हो।
यही सारे क्वेश्चन है, बाकी कुछ एक्स्ट्रा इसमें नहीं है। मैंने पूरा चैप्टर आपको बहुत अच्छे से पढ़ाया हुआ है, आप सारे वीडियो देख लोगे, आपको कॉन्सेप्ट हंड्रेड परसेंट समझ में आ जाएगा। ये क्वेश्चंस मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, बहुत सारे क्वेश्चन है हम लोग के पास। ये क्वेश्चन है, फिर यहाँ भी मैं क्वेश्चन दिखा दे रहा हूँ, आप नोट डाउन कर लोगे, सारे क्वेश्चन चाहोगे तो सॉल्व कर सकते हो। ये वीडियो पॉज करके आप इस क्वेश्चन को नोट डाउन कर लोगे। दिखाई दे रहा होगा सबको। यही था आज का हमारा टॉपिक। एक नंबर के क्वेश्चन में आ जाते हैं, दो नंबर वाले हैं, और भी क्वेश्चंस बहुत सारे हैं, ये भी आप देख सकते हो। एक नंबर वाले बहुत सारे क्वेश्चन है यहाँ पे, दिखाई दे रहा होगा सबको। यहाँ भी हमारे बहुत सारे क्वेश्चन हैं, बहुत आसान सा है ये, आप चाहोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बहुत अच्छे से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। Thank you. Next कल हम लोग नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे, ये क्या है, करंट इलेक्ट्रिसिटी स्टार्ट करेंगे।